राज्य सरकार ने आज बड़े पैमाने पर आईएएस अधिकारियों का तबादला कर दिया है। कुल 25 आईएएस अधिकारियों का ट्रांसफर कर दिया गया है। इनमें डीडीसी, नगर आयुक्त और एसडीएम रैंक के अधिकारी शामिल है। जिन आईएएस अधिकारियों को हटाया गया है, उनमें 14 को नई पोस्टिंग मिली है, जबकि 11 अधिकारियों को वेटिंग फॉर पोस्टिंग रखा गया है। राजधानी पटना के तीन अनुमंडल अधिकारी यानी एसडीएम को हटा दिया गया है। पटना के तीन एसडीएम बदले गए हैं। हाल ही में पटना में हुए लाठीचार्ज में पुलिस की लाठी खाने से चर्चे में आए पटना सदर के अनुमंडल पदाधिकारी श्रीकांत कुंडलिक खंडेडकर को तबादला कर दिया गया है। उन्हें नालंदा का डीडीसी बनाया गया है। वहीं पटना सिटी की एसडीएम गुंजन सिंह का भी ट्रांसफर कर दिया गया है। उन्हें वेटिंग फॉर पोस्टिंग रखते हुए सामान्य प्रशासन विभाग में योगदान देने को कहा गया है। दानापुर के एसडीएम प्रदीप सिंह को भागलपुर का डीडीसी बनाया गया है। छह नगर आयुक्त बदले गए हैं। सरकार ने कई नगर आयुक्तों का भी तबादला किया है। सारण के नगर आयुक्त सुमित कुमार को पश्चिमी चंपारण का डीडीसी बनाकर भेजा गया है। मुजफ्फरपुर के नगर आयुक्त नवीन कुमार को गया का डीडीसी बनाकर भेजा गया है। सासाराम के नगर आयुक्त एतेंद्र कुमार पाल को सारण का डीडीसी बनाया गया है। नालंदा के नगर आयुक्त शेखर आनंद, मुंगेर के नगर आयुक्त निखिल धनराज निपनीकर, भागलपुर के नगर आयुक्त नितिन कुमार सिंह का भी ट्रांसफर कर दिया गया है। इन तीनों को वेटिंग फॉर पोस्टिंग में रखते हुए सामान्य प्रशासन विभाग में योगदान देने को कहा गया है। राज्य सरकार ने खगड़िया की डीडीसी प्रीति को भागलपुर का नगर आयुक्त बनाया है। आरा के डीडीसी विक्रम वीरकर को मुजफ्फरपुर का नया नगर आयुक्त बनाया गया है। नवादा के डीडीसी दीपक कुमार मिश्रा को नालंदा का नगर आयुक्त बनाया गया है। राज्य सरकार ने इसके अलावा भी कई और आईएएस अधिकारियों का ट्रांसफर किया है। सारण की डीडीसी प्रियंका रानी को नवादा का डीडीसी बनाया गया है। मोतिहारी सदर के एसडीएम श्रेष्ठ अनुपम को मुजफ्फरपुर का डीडीसी बनाया गया है। बिहार शरीफ के एसडीएम अभिषेक पलसिया को खगड़िया का डीडीसी बनाया गया है। बगहा की डीडीसी अनुपमा सिंह को आरा का डीडीसी बनाया गया है। वैशाली के महुआ की एसडीएम चंद्रिमा आत्री को पूर्णिया का डीडीसी बनाकर भेजा गया है। सारण जिले के सोनपुर के एसडीएम निशांत विवेक को गोपालगंज का डीडीसी बनाकर भेजा गया है। ग्यारह आईएएस वेटिंग फॉर पोस्टिंग पर है। राज्य सरकार की अधिसूचना के मुताबिक मुजफ्फरपुर के डीडीसी आशुतोष द्विवेदी, नालंदा के डीडीसी वैभव श्रीवास्तव, गया के डीडीसी विनोद दुहन, गोपालगंज के डीडीसी अभिषेक रंजन, पूर्णिया के डीडीसी साहिला पश्चिम चंपारण, बेतिया के डीडीसी प्रतिभा रानी और भागलपुर के डीडीसी कुमार अनुराग का ट्रांसफर कर दिया गया है। उन्हें वेटिंग फॉर पोस्टिंग रखते हुए सामान्य प्रशासन विभाग में योगदान देने को कहा गया है। इसके साथ ही पटना सिटी की एसडीएम गुंजन सिंह, नालंदा के नगर आयुक्त शेखर आनंद, मुंगेर के नगर आयुक्त निखिल धनराज निपनीकर, भागलपुर के नगर आयुक्त नितिन कुमार सिंह का भी ट्रांसफर कर दिया गया है। इन सभी को वेटिंग फॉर पोस्टिंग में रखते हुए सामान्य प्रशासन विभाग में योगदान देने को कहा गया है।